तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे BTech CSE और BTech Software Engineering का एक Course Comparison मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। और अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के खत्म होने के बाद उन वीडियोस को भी जरूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आपसे मैं BTech CSE course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो बीटेक का मतलब होता है बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी और सीएसई का मतलब होता है computer science engineering. BTech CSE का जो कोर्स है वो एक अंडर ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है, जह कोर्स चार वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल आठ सेमेस्टर होते हैं। तो इस कोर्स के माध्यम से आप कंप्यूटर साइंस की फील्ड में आप एक डीप स्टडी करते हो, जिसमें आपको different programming languages, algorithms, data structures, databases, computer networks etcetera जो चीज़ें होती हैं वो स्टूडेंट को स्टडी करवाई जाती हैं। तो कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की नॉलेज भी आपको दी जाती है। तो इस कोर्स को पूरा करने के बाद आप डेवलपर की फील्ड में भी जा सकते हो, आप डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर भी आप बन सकते हो, आप नेटवर्क इंजीनियर और इसके अलावा आप डेटा एनालिस्ट की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो। और अगर आपसे मैं BTech Software Engineering course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो बीटेक का मतलब होता है बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी और BTech Software Engineering का जो कोर्स है वो एक अंडर ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो यह कोर्स भी चार वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल आठ सेमेस्टर होते हैं। तो इस कोर्स में आप सॉफ्टवेयर की फील्ड में आप एडवांस से आप एक स्टडी करते हो, जिसमें आपको software architecture, software testing, software processes और सॉफ्टवेयर डेवलपिंग के बारे में आपको स्टडी करवाया जाता है। तो इस कोर्स में भी आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस सीखने को मिल जाएंगी। तो यह दोनों कोर्सेस अपनी अपनी जगह बेस्ट हैं। अगर आप एक सॉफ्टवेयर की फील्ड में जाना चाहते हो और आप सॉफ्टवेयर को और ज़्यादा बारीकी से स्टडी करना चाहते हो या अपनी खुद की कोई एप्लीकेशन को बनाना चाहते हो, तब आपके लिए सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का जो कोर्स है आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट दे सकता है। लेकिन अगर आपको data structures, databases, computer networks, basic software engineering की नॉलेज रखनी है, तब आपके लिए सीएसई का कोर्स काफ़ी अच्छा आपको बेनिफिट दे सकता है। तो स्टूडेंट अपने पर्सनल इंटरेस्ट के बेस पर किसी भी एक कोर्स को वह सिलेक्ट कर सकता है। अभी आपसे मैं इन कोर्सेज का आपसे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। तो इन दोनों कोर्सेज का दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दोस्तों यही है कि आपको जो 12th की जो क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको जो 12th की जो क्लास है वो आपको साइंस के सब्जेक्टों के साथ आपको पास करनी पड़ेगी। तो साइंस के सब्जेक्ट होते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स, तभी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कुछ डिफरेंट भी हो सकता है।
तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BTech CSE और BTech Software Engineering के बीच एक Course Comparison मैंने आपसे इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।